हेलो एवरीवन, Competitive Exam में आपका एक बार फिर स्वागत है। आज मैं आपके लिए एक और जॉब नोटिफिकेशन लेकर आ गया हूं। ये जो जॉब वैकेंसी निकली है आपके एचपी जल शक्ति विभाग में निकली है, जिसमें आपको पता होगा कि पूरे हिमाचल में लगभग पैंतालीस सौ से ज़्यादा पद ये भरे जा रहे हैं, जिसमें कि आपके कई डिवीज़न में ये फॉर्म निकल चुके हैं या कई डिवीज़न में अभी निकल रहे हैं। लेकिन आज जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूँ ये दो डिवीज़नों के फॉर्म रहने वाले हैं, जिसमें कि आपके पास किन्नौर के Reckong Peo के लिए लगभग चालीस पद रहने वाले हैं और दूसरा जो है मतियाना जो कि शिमला के अंदर आता है, ठियोग से जो आगे थोड़ा सा जगह रहती है वहाँ मतियाना के लिए लगभग आपके चालीस पद ये रहने वाले हैं। आप इसमें दे सकते हैं application are invited for the following post of para fitters and para pump operator and multipurpose worker purely on part time या hourly basis supply of irrigation scheme under the Jal Shakti division Matiana Himachal Pradesh. तो मतियाना के लिए ये वैकेंसीज आपकी रहने वाली है। तो आपको जो इसमें बताया गया है कि आपको जो है जल शक्ति जो डिवीज़न एग्जीक्यूटिव इंजीनियर मतियाना का है, आपको उसमें जो है तीन दो यानी कि तीन फरवरी दो हज़ार चौबीस तक जो है अपना जो फॉर्म है और उसके साथ सर्टिफिकेट अटैच करके वहाँ पर डिपॉजिट करवाने हैं। तो तीन तारीख तक आप अपने फॉर्म जो है यहाँ पर डिपॉजिट करवा सकते हो। तो कौन कौन से जो है पद यहाँ पर आपके निकले हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं कि पैरा जो फिटर है उसके तीन पोस्टें रहने वाली है और पैरा पंप ऑपरेटर की सोलह पोस्ट रहने वाली है और तीसरा जो है मल्टीपर्पज़ वर्कर जिसके इक्कीस पोस्ट रहने वाली है। और आप देख सकते हैं कि यहाँ इन्होंने मेंशन किया है कि नंबर ऑफ पोस्ट में इंक्रीज और डिक्रीज, यानी कि आपकी पोस्टों को जो है बढ़ाया और घटाया जा सकता है। और आप क्वालिफिकेशन दे सकते हैं कि क्या मांगा गया है। पैराफिटर जो है उनके लिए जो है minimum ten plus ten tenth आपके पास होनी चाहिए और साथ में आपके पास सर्टिफिकेट आईटीआई ट्रेड में होनी चाहिए, जिसमें कि आपके फीटर आपके पास होना चाहिए फीटर में। और आपका पंप ऑपरेटर जो है जिसमें आप दे सकते हैं कि आपके टेंथ के साथ साथ आपके पास विभिन्न ट्रेड में जो है आपके पास आईटीआई होनी चाहिए, जिसमें क्या electrician, wireman, diesel mechanic, pump mechanic या motor mechanic, motor vehicle mechanic या पंप ऑपरेटर में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए। तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए सिर्फ आपके पास एट्थ पास होना चाहिए और यदि आपके पास एट्थ पास है तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। और एक्सपीरियंस का भी इसमें पूछा गया है, यदि आपके पास सिक्स मंथ से ज़्यादा का एक्सपीरियंस है तो उससे भी आपको जो है इसमें मार्क्स दिए जाएंगे। और इसमें आप देख सकते हैं कि इन्होंने जो है यहाँ पर परफॉर्मा दिया है कि आपको किस प्रकार परफॉर्मा ये टाइप करना है। आप इसको सिंपल कंप्यूटर में टाइप कर सकते हो। जैसे यहाँ पर बताया गया है कि एप्लीकेशन फॉर्म किसका यहाँ पर बताया गया है और पासपोर्ट साइज फ़ोटो के लिए यहाँ एक कॉलम बना है। आप देख सकते हैं कि name of candidate, father name, date of birth, permanent address या address correspondence, bonafide Himachali certificate आपको इसमें साथ अटैच करना होगा। और मार्क सर्टिफिकेट यानी कि टेंथ, एट्थ और आपके आईटीआई के सर्टिफिकेट और कैटेगरी के सर्टिफिकेट और आईटीआई का सर्टिफिकेट आप दे सकते हैं कि ये फॉर्म जो है आपको टाइप करना होगा कंप्यूटर पे, या आपको कहीं ये मिल रहा होगा तो आप अपने नज़दीकी बुक सेलर से भी इस फॉर्म को ले सकते हो। तो आपको फिल करके इसके साथ सारे जो है डॉक्यूमेंट अटैच कर रहे होंगे। जैसे कि यहाँ पर उन्होंने मेंशन किया है कि बोनोफाइड ऑफ हिमाचल प्रदेश मैट्रिकुलेशन सर्टिफिकेट, आईटीआई के सर्टिफिकेट और प्रूफ ऑफ एज का certificate, BPL certificate, experience certificate आपको यहाँ पर अटैच करना होगा। आप देख सकते हैं कि आपको जो सैलरी इसमें दी जाएगी, जो आपके पास पैरा पंप ऑपरेटर और फीटर्स रहेंगे उनको 6000 पर मंथ सैलरी दी जाएगी और आपके पास जो मल्टीपर्पज़ वर्कर है उन्हें चार हज़ार चार सौ रुपये सैलरी दी जाएगी। आपको छः घंटे जो है पूरे दिन में काम करना होगा। तो आप देख सकते हैं ये आपके पास Matiana डिवीज़न के लिए फॉर्म निकले हैं और दूसरा डिवीज़न जो है आपके ये आपके पास Reckong Peo डिवीज़न है, जिसमें आप देख सकते हैं कि जल शक्ति विभाग, जल शक्ति विभाग Reckong Peo किन्नौर के लिए ये पोस्ट रहने वाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये थोड़ा जो हमें कटिंग मिली है ये थोड़ी ब्लर है, तो आप देख सकते हैं कि ये Reckong Peo के लिए है। मैं आपको यहाँ पर डेट बता देता हूँ कि आपको यानी कि तीन फरवरी 2024 तक जितने भी Reckong Peo के आसपास के जो कैंडिडेट है वो इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि जो पैरा पंप ऑपरेटर की वैकेंसी है वो Reckong Peo के लिए ग्यारह है और इसमें आप देख सकते हैं कि एलिजिबिलिटी कंडीशन इन्होंने बताया है कि टेंथ आपके पास यदि है और आपके पास यदि आईटीआई है जिसमें कि आप इलेक्ट्रिशियन का, वायरमैन डीजल का या पंप ऑपरेटर का, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। आपकी एज जो है अठारह से पैंतालीस के बीच में रहेगी और छः हज़ार आपकी सैलरी रहने वाली है। और पैरा जो फिटर है उसके लिए चार पोस्ट आपके Reckong Peo डिवीज़न के लिए रहने वाली है और आप देख सकते हैं कि अठारह से पैंतालीस और छः हज़ार रुपये आपको सैलरी दी जाएगी। और आपके पास टेंथ प्लस आईटीआई आपके पास होनी चाहिए, जिसमें आपके प्लम्बर में आपके पास आईटीआई होनी चाहिए, तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए सिंपल आपके पास एट्थ क्लास होनी चाहिए और मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए यहाँ ट्वेंटी फाइव पोस्टें निकली हैं, आप देख सकते हैं, और चार हज़ार चार सौ रुपये आपकी सैलरी रहेगी। तो मैंने आपको ऊपर बता दिया है कि आपको फॉर्म किस प्रकार से भरना है। आपको एक सादे कागज़ में भी आके आप एक फॉर्मेट लिख करके अपना फॉर्म डिपॉजिट करवा सकते हो। तो उसके साथ आपको कौन-कौन से सर्टिफिकेट अटैच करने हैं यहाँ पर भी बताया गया है कि bonafide of Himachal Pradesh, matric का सर्टिफिकेट, रेलेवेंट आईटीआई का certificate, proof of age, BPL certificate और एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट यदि कोई है तो ये सभी आपको डिपॉजिट करवाने होंगे। तो ये जो है Reckong Peo डिवीज़न के लिए ये पोस्ट रहने वाली है। तो आप तीन फरवरी दो हज़ार चौबीस तक इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं Reckong Peo और Matiana डिवीज़न वाले। तो ये दो डिवीज़न में अभी जो है फॉर्म निकल चुके हैं, तो आप आज से ही आ, कल से ही जो है इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आज की ये वीडियो आपको किस प्रकार की लगी, आप इस वीडियो को हमारे लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो। इसी प्रकार के फ्यूचर अपडेट के लिए आप हमारे चैनल Competitive Exam को सब्सक्राइब कर सकते हो। धन्यवाद।